नमस्कार मैं उशा भारगाउ स्वागत है आपका प्राइम 36 गड़ में दंतिवाडा के कतिया रास में एक यूवक ने यूवक को चाकू मार दिया जिसके बाद यूवक के उपचार के दोरान मौत हो गई तो इम्रतक यूवक का नाम साहिल बताया जा रहा है लेकिन अभी यूवक को चाकू मारने की वज़य का अभी खुलासा नहीं हुआ साथ ही पुलिस के दोरा कुछ संदेईयों से पूचताच भी की जा रही है वहीं पुलिस मामले की जाज में जट गई है अगली खबर अकल तरह से है जहां नरियरा में संचालित केसकी पावर प्लांट में महानदी मजदूर संग के बैनर तले भूविस थापेत और ठेका श्रमिको की मांगो को लेकर टूल डाउन हरताल जारी है बता दे कि कुछ महीनों से महानदी मजदूर संग के द्वारा कई मांगो को लेकर प्लाट प्रबंधन और श्रम विभाग सही छेत्रे विधायक सौरप सिंग के संग्यान में ग्यापन दिया गया लेकिन प्रबंधन के लचर मांसिक्ता के चलते अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया जिसको लेकर महानदी मजदूर संग के द्वारा शांती पूर्ट प्लाट संचालन को प्रभावित किये बिना टूल डाउन किया जा रहा है मानदी मजदूर संग के पताधिकारी ने बताया कि टूल डाउन में ये ध्यान रखा गया है कि प्लाट संचालन में किसी भी प्रकार की बाधा उत्पन नहों और मजदूर अपना विरोध शांती पूर्ट तरीके से करे प्रकार को लेकर मांग पत्र दिये थे इसका कोई पकार का जवाब मैनेजिमेंट के द्वारे नहीं आया फिर पुना हमारा मिटिंग हुआ इंद्रावुद्यान पर जा दस दिन का समय लिया गया था इस पर कोई पकार का ना बाते भी न रिस्पांस होगा फिर हम लोग एक दिन जाकर उसे कुछे सभी मजदे भाई के साथ उनके द्वारा फिर कोई पका का जवाब नहीं मिला तो हमारे माननी थेक्ट्री स्पेक्ट्र नेवल स्पेक्ट्र द्वारा अस्वासन दिया रहा है कि यहां बेंकर गुलवा का बात करेंगी करदे अगली खबर जगदलपुर में बस्तर जिलाक से है जहां भाजपा कार्याले में पंडित दीन दयाल उपाध्याय सदन के परिसर में जंडा रोहर कर भाजपा के 43वा स्थापना दिवस शहर के हरवर्ड में बनाया गया और बस्तर जिला भाजपा कार्याले में स्थापना द इस अपना दिवस किया जा रहा है और सभी पोलिंग बूत में भारती जनता पार्टी के वरिष्ट लोग उस वाड में पहुंचे हैं इस अपना दिवस कारीकरम में और यह विश्व की सबसे बड़ी पार्टी होने के कालन इस अपना दिवस में कारकरताओं में बड़ा जोस ह जगदलपुर में नगर के कुमहार पारास्थित अंजनेश्वर मंदिर में हनुमान जयन्ती के अफसर पर भक्तों ने हवन यग्य और महाभंडारे का आयोजन किया में बड़ी संख्या में श्रधालूओ की भारी भीड सुभह से लगी रही साथी मंदिर समिती के पवन मोदी डॉक्टर मनोज पानी ग्रही अशोक चांडक और अनिस अदस्यों ने पूजा अर्चना कर महाभंडारे का प्रशाद ग्रहन किया कितने वर्षों से चल रहा है कब से मंदीर बना हुगा है अब पहला यह अपना अन्मान जी का जन्मुस्तों यहां बड़े धूंडा हमसे मना रहे हैं और इस आयोजन में आज हमने सुबह-सुबह प्राता इस भागवान अनंजे ने की यहां पर तान प्रशा के पास जो है फूजा उपासना की आराधना की हवल यज्य किया और यह यज्य की पूर्णता की हो रहा है और इसके बाद पूरे नगरवासियों को अपने आमंत्रित किया यहां पर आकर के वोई बंडारा प्रशाद ग्रण करेंगे और ऐसे धूंद सर्व ब्रामन समाज के संभागी अध्यक्ष संजीव शर्मा की अध्यक्षता में एक बैठक रखे गई जिसमें कारिकरम की भवेता के लिए लोगों ने अपने विचार रखे और पंडित शिव नारायन पांडे ने ब्रामन को अपने ब्रामनों का बोध कराने की बात कही और कहा कि ब्राह्मन कभी अपने आपको पूजने के लिए नहीं कहता, ब्राह्मन को तेज और उसका व्यक्तित्व लोगों को ब्राह्मन को पूजने के लिए मजबूर करता है. इस समाज के हर बड़ी, और हर परिवार से लोग निकलना चाहिए, और अधिक सब दिक लोगों की सब आधिता इस जन्मों सोख सोभाई आत्रा में रहे और ध्रहआ हो के द्वारा जह बस्तर में निवास रहते हैं, यहां के सभी समाजों के साथ जो मिल जिल के भाईचार और स जग्दलपुर में ब्रमलीन श्रीमच धनुरजय बाबा का निधन हो गया जिसके बाद बस्तर विधायक लखेश्वर बगेल ने उडिसा प्रांत के पोड़ा गुड़ा पहुँचकर ब्रमलीन श्रीमच धनुरजय बाबा के चत्र पर मालयार पन किया और बस्तर विधायक बगेल ने धनुरजय बाबा के प्रती एक अनमोल वचन बताते हुए कहा कि गुरू की भूमे का भारत में केवल अध्यात्म या धार्मिक्ता तक ही सीमित नहीं रहती देश पर राजनीतिक विपदा आने पर गुरू ने देश को उचित सलह देकर विपदा से उबारा भी है तो वहीं धनुरजय बाबा के नाम से आज गुरू बाबाओं के उपस्थिती में पुस्तक विमोचन किया गया बस्तर विधायक श्री बगेल ने आलेक महिमा विध्यापीट की परिक्रमा कर नवनिर्मित भवन का लोकारपन भी किया अगली खबर जांजगीर से है जहां हनुमान जन्मोचसब पर जिले का कड़ कड़ हनुमान मैं हो गया बतादे की नेला के नहरिया मंदिर दक्षिण मुकी के दर्शन के लिए दिन भर भक्तों का ताता लगा रहा तो वही नेता प्रतिपक्ष नारायन चंदेल ने भी नहरिया बाबा मंदिर पहुँचकर पूजा अर्चना की और पुरे प्रदेश की खुशहाली के लिए काम नगी बतादे की नगर सही छेत्र और बाहर से भी शद्धालू यहां पहुँच रहे है तो वही यहां की समित और से आयोजित मानिस महायग्य का कारिकरम भी चल रहा है हम जहां पर खड़े हैं वह हमारे जानगीर नैला का प्रसिद नहरिया बाबा मंदिर है पूरे चत्तिजगड़ प्रदेश से और आसपास के प्रांतों से भी नहरिया बाबा के दर्सन करने के लिए आते हैं अब ऐसी मानिता है कि बाबा के जर्वार में जो भी आता है वो खाली हाथ नहीं जाता है बाबा उनकी हर मनों कामना को पूर्ण करते हैं और इसलिए पूरे चत्तिजगड़ प्रदेश से पूरे अंचल से लोग यहां पर बाबा के दर्वार में मत्था टेकने के लिए आते हैं हम दिल लगा हुए सुबह चार बज़े से भक्तों का यहां ताता लगा हुए लाइन लगी हुए और दूर दूर से लोग पूरे 36 गड़ से और बाहर राज्यों से भी लोग बाबा के दर्शन करने आ रहे अपनी मनों कामना को लेके आया और मानु बाबा सबकी मनों में का कारिकम किया जा रहा है और सभी भक्तों को यहां साथ सज्ज्या बहुत सुंदर से ढंग से सया गया है और बहुत ही भव्य रूप से बाबा का इस्तेवहार को मनाया जाता है जिसमें प्रत्यक चौपाई में एक आहूती का प्रावधान है और यह यह नौ दिन आज नौव नहरिया बाबा के असिरवाद से यहां पर जो भीड आती है वो सिर्फ नहरिया बाबा के नाम से ही आ रही है वहीं सुक्मा में विशेश धर्म की यूवक पर WhatsApp स्टेटस में आपत्ती जनक वीडियो डालने का मामला सामने आया है तो वहीं वीडियो का संग्यान में आते ही सुक्मा पुलिस ने कारवाई की और पुरे मामले में FIR दर्जकर यूवक को गरफतार कर लिया वीडियो के विरोध में बड़ी संख्या में हिंदू संगठनों के सदस से कत्रित हुए और हिंदू संगठन के कई लोगों ने पुलिस का अभार विवेक्त किया साथी विशेश जाती यूवक की तथा कथित टिपणी को लेकर बंद का आवाहन भी किया जिसका शुक्मा जिले में व्यापक असर दिखा बस्तर संभाग मुस्लिम समाज जो है उसकी कड़ी शब्दों में निंदा करता है हाँ असर यूवक खिलाप कड़ी सी कड़ी कारवाई के लिए हम पुलिस टेफिल करते हैं साथ ही हम यह कहना चाहते हैं कि सुपमा जिला के साथ साथ पूरा बस्तर संभाग यह हिंदू मुस्लिम जो है हमेशा यहां मिलकर रहें और हमेशा मिलकर रहेंगे और इस तरह कि कि करने वाले फुर्दंगियों का हम कभी भी इस्तिफाक नहीं रखते और हम इसके खिलाफ है कि प्रसाचन से मां करते हैं कि उसकी योग को करी से कड़ी सजय दी जाए वेक्ति के द्वारा जो वीडियो बनाया गया और जो भी किया गया उसका हम मुस्लिम समाज की ओर से मैं कड़ा निंदा करता हूँ और साथ ही मैं साथ पुलिस विवाक से अपिल करता हूँ कि उरके उपर कड़ी से कड़ी करवाई किया जाए जगदलपुर में प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री भुपेश भगेल के निर्देश और संसिदिय सजिव रेक्चंद की अनुसंसा पर NSM DC ने CSR मद में 5 लाख रुपे दिये इस अफसर पर एकचंद जैन ने कहा कि मिला मंड़ी हमारी आस्था और संस्कृति के अभिन अग है और इसके लिए धन की कोई भी कमी नहीं होगी नर्नागर पंचायत इस छेत्र का सबसे बड़ा पंचायत है और नर्नागर में माता बंडारानी बंडारिनमा का बड़ी वार्शिक मिला लगता है जगदलपुर में विधायक और संसिदी सचेवरेक्चन जैन समवीदन शील सुदुरवर्ती वनांचल ग्राम कोटम सर पहुँचे जगरामीडों ने उन्हें अपने बीच पाकर खुश हुए इस मौके पर उपस्तित लोगों को संबोधित करते हुए विधायक जगदलपुर और संसिदी सचेवरेक्चन जैन ने कहा कि हमारे प्रदेश के यशशवी मुख्यमंत्री भुपेश भगेल जी की मनस जगदल्पुर विधांसवाष शेत्र में ही 125 से अधिक मातागोडियों के जणोधार के लिए रासी अवन्टित की गई है गरामीन शेत्रों में मातागोडी का विशेश महत्वे हरती स्च्योहार के अलावा हर्कार में हमारे गरामीन भाई माता गुडी में पूजा अर्चना करते हैं जगदलपुर में जिला कॉंग्रेस कमीटी के मुख्य वक्ता आशीश मिश्रा प्रदेश महाससिव यूथ कॉंग्रेस और बस्तर संसत प्रतिनिधी और नारायन पुत्र विधायक और हस्त शिल्फ विकास बोड के अध्यक्ष चंदन कश्य अपने विधायक कार्याले करंदोला में पत्रकार उसे चचा की और कहा कि देश की मुख्य विपक्ष पार्टी के संसत और कॉंग्रेस पार्टी के पूर्वराष्टी अध्यक्ष राहुल गांधी जी जब संसत के अंदर बोलते हैं तो उनका माइक बंद कर दिया जाता है उनका रिकॉर्ड हटा दिया जाता है और सत्ता रूर पार्टी के मंत्री स संसद की कारवाही को अपने पद की गरिमा को तार तार करते हुए सांसद नहीं चलने दे रहे कि और सभी पदा दिकार है यहां लोगों को संख्या कम नहों इन सब पारों ध्यान कर रखते हुए जिसका यह नतीजा है कि उनकी आवाज को दबाने के लिए तमाम सडियंत्र रच्ते हुए यह लोग सडियंत्र रच्ते हुए जैसे जब सत्र में बोलते हैं जो लोग सब आदेश का सबसे बड़ा आवाज उठाने का मंच होता है सब्सक्राइब इन सब ुढ़िए भी देखते आयोंगे के उनकी माइप को बंद कर दिया जाता है बोलने नहीं दिया जाता है जो सट्त अपक्ष की लोग है जब विपक्ष अपनी बात रखती रह तो मैप को बंद करना और बाइप़र करना सदन को इन सभी मुद्दों को लेते हुए आज प्रेस कांफरेंस रखा गया है ताकि आप सब के माध्यम से हमारे बस्तर की जनता के पास आवाज जा सके हमारे छेत्र की जनता के पास जो सच्चाई है वो जा सके 36 गड़ की खबरों में बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार